आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि bryophytes के या land plants के एंसेस्टर हम इनमें से कैसे कह सकते हैं। अब प्लांट किंगडम की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे लिविंग वर्ल्ड में एक ऐसा किंगडम है जिसमें मेनली हमने ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स को प्लेस किया हुआ है, यानी जो खुद अपना फूड सिंथेसाइज कर सकते हैं, अपने इकोसिस्टम में दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड नहीं करते न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट्स के लिए। लेकिन इस किंगडम को भी हम फर्दर कई कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, कई टेक्सोनॉमिक ग्रुप्स आ जाते हैं इसमें। तो bryophytes ऐसे हो जाते हैं, एक ऐसा ग्रुप है प्लांट किंगडम के अंदर जिसमें हम मॉसेस और लिवरवॉर्ट्स जैसे प्लांट्स को प्लेस करते हैं और इन्हीं के हमसे एंसेस्टर्स पूछे गए हैं। तो एल्गी की हमें तीनों क्लासेस यहाँ पे दी हुई हैं, green algae, brown algae, red algae. इनमें से कौन से हम हायर प्लांट्स के एंसेस्टर कह सकते हैं वो हमें बताना है। तो ग्रीन एल्गी जो हमारे पास क्लास होती है इसको हम क्लोरोफाइसी कहते हैं, और ये नाम इनको क्यों मिला है क्योंकि पिगमेंट्स अगर इनके पास देखें कौन से कौन से होंगे तो दो तरह के क्लोरोफिल इनके पास होते हैं, क्लोरोफिल ए और बी मेनली, जिससे इनको ग्रीन कलर इनका मिलता है। फिर दूसरे हमें फियोफाइसी दिया हुआ है जिसको ब्राउन एल्गी कहा जाता है। इस क्लास में हम कौन से पिगमेंट्स देखेंगे? पिगमेंट्स इनके पास क्लोरोफिल ए और सी होते हैं, इसके अलावा कैरोटेनॉइड्स होंगे और कुछ ज़ैंथोफिल पिगमेंट्स होते हैं, मेनली फ्यूकोज़ैंथिन होता है इनमें, और इसी की वजह से इनका ब्राउनिश टाइप का colour, olive green to brownish colour इस क्लास में हमें मिलेगा। जबकि रेड एल्गी को रोडोफाइसी हम कहते हैं, और इस क्लास में कौन से पिगमेंट्स देखेंगे? क्लोरोफिल ए, डी और फाइकोएरिथ्रिन पिगमेंट, जो कि इन्हें इनका रेड कलर देगा। तो यहाँ पर अगर हम land plants की, हायर प्लांट्स की बात करते हैं प्लांट किंगडम में, तो उनके पास मेन पिगमेंट्स कौन से होते हैं? क्लोरोफिल ए और बी, जिसकी हेल्प से फोटोसिंथेसिस होती है सनलाइट को ट्रैप करके। तो हायर प्लांट्स में अगर ए और बी पिगमेंट्स हैं तो उनके एंसेस्टर्स कौन होंगे जो सिमिलर पिगमेंट्स रखने वाले होंगे? तो एल्गी की कौन सी क्लास हो जाएगी यहाँ पर? ग्रीन एल्गे, जो हायर प्लांट्स की तरह क्लोरोफिल ए और बी पोजेस कर रहे हैं। जबकि बाकी क्लासेस हम देखेंगे कि ज़ैंथोफिल पिगमेंट्स, फाइकोएरिथ्रिन, ऊपर से क्लोरोफिल का सी, डी ये टाइप्स पोजेस कर रहे हैं। जबकि हायर प्लांट्स की तरह हमारे ग्रीन एल्गी में क्लोरोफाइसी में ए और बी क्लोरोफिल होते हैं, इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ग्रीन एल्गी को क्लोरोफाइसी को हम land plants के या हायर प्लांट्स के एंसेस्टर कह सकते हैं क्योंकि पिगमेंट्स इनमें सिमिलर होते हैं। तो ऑप्शन ए सही आंसर कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।